नमस्कार, मैं शिव, स्वागत है आपका लाइव यूपी न्यूज़ 24 में। आज हम बात करने जा रहे हैं उस सिनेरियो की जिसको लेकर के बिल्कुल उहापोह मची हुई है, कार्यकर्ताओं में हलचल है। जी हम बात कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी की। जिस प्रकार की नीतियां अब चालू हो चुकी हैं उससे ये नहीं लगता है कि आने वाले उपचुनाव और 2027 के चुनाव में भाजपा कुछ कमाल दिखा पाएगी। स्थिति तो ये बन गई है कि जहां भी देखिए भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं का दर्द सुनने को मिल जाता है। सिर्फ संगठन में काम करना ही उद्देश्य राजनीतिक दल के कार्यकर्ताओं का नहीं होता है, इसके आगे सरकारी तंत्र में पद और प्रतिष्ठा पाना भी किसी भी राजनीतिक दल के कार्यकर्ता की पहली आकांक्षा होती है। शायद इसी आकांक्षा को फुलफिल करना सभी के लिए संभव ना हो पार्टी के लिए, लेकिन फिर भी निष्ठावान कार्यकर्ताओं के प्रति भारतीय जनता पार्टी का उदासीन रवैया काफी आक्रोश पैदा कर रहा है। हम बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश के अंदर जो गन्ना के गन्ना सोसाइटी के जो चुनाव हो रहे हैं, जिसमें डेलीगेट से लेकर के डायरेक्टर और फिर चेयरमैन की बारी आएगी, जिसको लेकर के akhilesh yadav ने भी एक बयान दिया है कि भारतीय जनता पार्टी गुंडई और बेईमानी पर उतारू हो गई है। कई जगह डेलीगेट के पर्चे भरने नहीं दिए गए हैं, जिसमें लखीमपुर, मेरठ, मुरादाबाद, हापुड़ जैसे कई जिलों की बात की गई है। आपको हम बता दें कि इस पूरे प्रकरण में जब हमने भारतीय जनता पार्टी के आधिकारिक लोगों से बात किया, उनका नाम मैं यहां पर नहीं बता सकता हूं, जब मैंने उनसे बात किया तो उनके दर्द ऐसे छलके जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर पाएंगे। उन्होंने तो यहां तक कह दिया कि ये भारतीय जनता पार्टी जो कार्यकर्ताओं की पार्टी कही जाती है, वहां कार्यकर्ता को ही तवज्जो नहीं मिलता है। आप शुरुआत करते हैं लखीमपुर खीरी से। लखीमपुर खीरी में कुल 11 सोसाइटियों की चर्चा है। 11 में अभी तक जो स्थितियां बनी हैं कि डायरेक्टरेट में किसको किसको लड़ाया जाएगा, अभी तक ये मामला पूरी तरह से साफ नहीं हो पाया है। लेकिन जब हमने एक बड़े पदाधिकारी से बातचीत किया तो उन्होंने सीधे-सीधे कहा कि इस पूरे 11 सोसाइटी में 3 या 4 कार्यकर्ताओं को छोड़ करके बाकी हर जगह सपा से आए हुए या अन्य दलों से आए हुए लोगों को डायरेक्टरेट के लिए कैंडिडेट भारतीय जनता पार्टी घोषित कर रही है। फिलहाल ये पहली बार है जो भाजपा समर्थन दे रही है डेलीगेट्स को, उससे पहले चेयरमैन को लेकर के समर्थन दिया जाता रहा है। फिलहाल जैसे जैसे भाजपा की शक्ति बढ़ रही है, भाजपा हर चुनाव में अपने समर्थित उम्मीदवार को उतारती आ रही है। फिर चाहे वो जिला पंचायत का चुनाव हो, चाहे वो जिला पंचायत में सदस्यों का चुनाव हो, ऐसे अनेक चुनाव हैं जहां पर भारतीय जनता पार्टी अपना समर्थन देती रही है और कहीं पर सिंबल भी देती है। फिलहाल इस पूरे सोसाइटी के चुनाव में इस बार का चुनाव और रोचक हो गया जब भारतीय जनता पार्टी ने समर्थन देने की बात कही। स्थिति तो तब बदलती है कि जब भारतीय जनता पार्टी के लोगों को विश्वास में ना लेकर के बाहर से आए हुए लोगों को जमा दिया जाता है, उनको टिकट दे दिया जाता है, समर्थन दे दिया जाता है। और यही नहीं, वहां पर बैठ करके जिस प्रकार के आरोप akhilesh yadav जी ने लगाए हैं वो शत प्रतिशत सत्य होता है जब उनके पर्चे खारिज करा दिए जाते हैं, उनको पर्चा दाखिल भी नहीं करा दिया जाता है। अगर ऐसी स्थिति आती है तो ये एक अच्छी बात है अगर कोई कार्यकर्ता डेलीगेट बनता है, कोई कार्यकर्ता सरकारी तंत्र में स्थापित होता है। लेकिन जब यह स्थिति और यह परिस्थिति उनके लिए हो कि जो दूसरे दलों से आकर के या जनप्रतिनिधियों के आसपास घूमते हैं, पार्टी संगठन का कोई काम नहीं करते हैं, उसके बाद मलाईदार पदों पे जाकर के खूब मलाई खाते हैं। यह परिस्थिति सिर्फ यहीं तक सीमित नहीं है। जब हमने भारतीय जनता पार्टी के एक और कार्यकर्ता से बात किया बलरामपुर डिस्ट्रिक्ट में, तो उन्होंने भी ऐसे ही आरोप लगाए। उन्होंने उतरौला की सोसाइटी से लेकर के बलरामपुर की सोसाइटी में ऐसे कई डेलीगेट्स के नाम बताए कि जो भारतीय जनता पार्टी में कभी जिन्होंने काम नहीं किया, लेकिन भाजपा ने उन्हें अपना समर्थित उम्मीदवार बना दिया है। इसको लेकर के भी जो, जो कार्यकर्ता सक्रिय राजनीति में आकर के और किसी सोसाइटी में स्थापित होना चाहते थे, उनको काफी धक्का लगा है। एक तरह से कहें तो कार्यकर्ताओं को तवज्जो ना के बराबर दी जा रही है। यह स्थिति काफी आक्रोश में फैल गई है। आपको बताते चलें कि यह परिस्थिति सिर्फ एक आध दिन की नहीं है। आक्रोश तो कार्यकर्ताओं में घड़े भर भर के हो चुका है। अब आप सोचेंगे वो कैसे, तो हम बताते हैं। 2017 के चुनाव की अगर हम बात करें तो बाहर के दलों से आए हुए सबसे अधिक विधायक भारतीय जनता पार्टी में बने हैं और यही स्थिति लोकसभा के चुनाव में भी रही है। अगर बात करते हैं तो 2014 से लेकर के 2024 तक लगभग 10 वर्षों के कार्यकाल में भारतीय जनता पार्टी के मूल कैडर को सरकार में तवज्जो कम मिली। वहां पर बाहर की पार्टी से आए हुए लोग आज कोई, अ, पिछड़ा आयोग का अध्यक्ष बन रहा है तो कोई किसी और आयोग का अध्यक्ष बन रहा है। ऐसे अनेक आयोग से लेकर के निगमों और कई सरकारी संस्थाओं पर उनका कब्जा हो गया है। वहीं पर भारतीय जनता पार्टी के बेसिक कैडर बेस कार्यकर्ता कोसों पीछे चले गए हैं। हम बात करें अगर कि उत्तर प्रदेश में यही हाल कमोबेश 70% जनप्रतिनिधि अन्य दलों से आए हुए हैं। आज भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता अपने आप को उपेक्षित महसूस करता है। वहां भी फिलहाल बहुत स्थितियां खराब हैं, लेकिन एक तरफ से जो आरोप लगाए जा रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता और खास तौर कैडर की तरफ से कि हमें सुना नहीं गया, हमें हमसे बात नहीं की गई, उसका भी एक अलग पक्ष है। वह पक्ष यह है कि जिसको टिकट नहीं मिलता है, जिसको समर्थन नहीं मिलता है, वह अपनी पार्टी पर ऐसे आरोप या अपनी पार्टी के मुखिया पर आरोप लगाते रहते हैं। पार्टी के लोगों का कहना है, खासतौर जिम्मेदार लोगों का कहना है कि ऐसा कुछ नहीं हुआ है, सबकी राय शुमारी ली गई है, सबसे बातचीत करने के बाद ही डेलीगेट्स के कैंडिडेट को समर्थन दिया जा रहा है। और स्थिति तो तब और परिवर्तन होगा और तब और जटिल होगी कि जब गन्ना सोसाइटी के अध्यक्ष यानी चेयरमैन के लिए जब चुनाव होगा, वह स्थिति और भी परिस्थिति बदलने वाली होगी, क्योंकि उस समय कई बार ऐसा देखा गया है कि भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता नहीं होता है और दूसरी पार्टी का व्यक्ति कुछ दिनों के लिए भाजपा में निष्ठा बता के वहां पर पहुंच जाता है। उसके पीछे भी तिकड़म और खेल अलग-अलग होते हैं। अगर हम भारतीय जनता पार्टी की बात करें तो वह इन मामलों पर नियंत्रण नहीं कर पाती है और खास तौर पर दूसरी पार्टी के लोगों के प्रभाव और उनके प्रभावी ढंग के मैनेजमेंट के आगे वो नतमस्तक हो जाती है और जिला अध्यक्ष से लेकर के कई बड़े पदाधिकारी उसके समर्थन में जुट जाते हैं। फिलहाल इस प्रकार के एक नहीं अनेक उदाहरण सभी जिलों में मिल जाएंगे।
कुल मिलाकर के गन्ना सोसाइटी के इस चुनाव से एक बात तो साफ हो गई है कि जिस प्रकार दूसरे दलों के लोग लगातार डेलीगेट्स के कैंडिडेट घोषित हो रहे हैं, सॉरी डायरेक्टर के कैंडिडेट घोषित हो रहे हैं, उससे ये बात तय हो जाती है कि भारतीय जनता पार्टी 2027 में एक बड़े गड्ढे को खोद रही है और उसको पाट पाना आसान नहीं होगा। yogi aditynath के लिए भी काफी कठिनाइयां खड़ी हो जाएंगी। फिलहाल हम इतना कह सकते हैं इस पूरे प्रकरण से कि सपा से आओ, भाजपा में मलाई खाओ। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में जाकर के कमेंट जरूर करिएगा। धन्यवाद।